Hi guys, welcome again to the another episode of Upskill Your Trading. ये तीसरा एपिसोड है, हम इसमें बात करने जा रहे हैं मिस्टर तुषार से और समझेंगे कि वो क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, क्या दिक्कत आ रही है, and we will try to give them some solution ताकि उनकी हेल्प हो पाए। If you are new to this channel, let me tell you कि हम Upskill Your Trading में आपसे बात करते हैं। कोई भी बिगिनर हो, कोई भी अनप्रॉफिटेबल Trader हो जिसको समझ में नहीं आ रहा है कि किस डायरेक्शन में जाना है, we talk about it, हम उनकी डायरेक्शन समझते हैं, प्रॉब्लम समझते हैं और फिर solution देने की कोशिश करते हैं। Even if you want to join this program, you can fill the form in the description, Google form मिलेगा आपको, उसको फिल करो and we will contact you for interview. Definitely जो भी आपकी हेल्प हो सकती है हमारे साइड से हम करने की कोशिश करेंगे। Now let's move to the interview. देखते हैं तुषार की क्या प्रॉब्लम थी और हम क्या solution दे सकते हैं उसके लिए। So how are you?
Good sir, बहुत अच्छा मेरा लग रहा है मुझे आपसे बात करते हुए।
Same here, same here भाई। कहाँ से हो आप?
मैं महाराष्ट्र से हूँ, जलगांव।
महाराष्ट्र, काफ़ी बढ़िया, मतलब काफ़ी अच्छी जगह है महाराष्ट्र। आ, आप कुछ अपने बारे में बता सकते हैं, आप कौन सी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं और क्या, कब से आपकी trading शुरू हुई, क्या आपकी जर्नी रही, तो कुछ उसके बारे में आप बता सकते हो। And I will note it down. उसके बाद जो भी मेरे साइड से आपको कुछ होगा रिव्यू या फिर जो भी आपको सजेशन दे सकते हैं हम, I will try to give that. Okay, let's begin the session.
Okay okay.
Okay, चलिए बताइए, uh, कब से आप ट्रेड कर रहे हो?
तो मतलब मैं इंट्राडे, अगर सिर्फ इंट्राडे trading की बात करूँ तो मैं ड- डेढ़ से दो साल हो गए मुझे।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो पहले मैंने इक्विटी से स्टार्ट किया था, लगभग मतलब एक साल से ज़्यादा मैंने इक्विटी की है।
ओके
और उसके बाद मैंने वन मंथ तक फ्यूचर्स किए थे।
ओके
और अभी पिछले एक दो महीने से मैं अभी ऑप्शन बाइंग कर रहा हूँ।
ओके, तो स्टार्ट, आप स्टार्ट किया आपने इक्विटी से, ठीक है, उसके बाद आपने फ्यूचर पे मूव किया, तो इक्विटी में आप प्रॉफिटेबल हो गए थे?
यस। यस। इक्विटी में मतलब कंसिस्टेंट तो नहीं था, लेकिन रिजल्ट कंसिस्टेंट रिजल्ट नहीं थे, लेकिन फिर भी मैंने फ्यूचर्स में कन्वर्ट किया था।
कंसिस्टेंट मतलब, अ, मैं ये जानना चाहता हूँ कि अगर आप एक महीने का अपना प्रॉफिट लॉस ऐड करो तो एक महीने के एंड में क्या आता था, प्रॉफिट की लॉस इक्विटी में?
लॉस में था।
लॉस मतलब आप इक्विटी में प्रॉफिटेबल नहीं हुए थे, आप लॉस में थे, ठीक है।
नहीं, नहीं।
आ, फिर आप फ्यूचर में शिफ्ट कर गए।
यस, और फ्यूचर्स के पहले एक दो वीक बहुत बढ़िया गए थे मेरे, लेकिन उसके बाद मैंने कैपिटल मतलब कम कर लिया था, तो कैपिटल की प्रॉब्लम की वजह से फिर मैंने ऑप्शन बाइंग स्टार्ट कर दी थी।
हम्म, ओके, ठीक है। तो फ्यूचर में आप प्रॉफिटेबल हुए थे?
और हाँ, मतलब एक मंथ के लिए प्रॉफिटेबल था और खाली एक ही मंथ किया है मैंने।
ओके
और फिर मतलब यही कि मैं जब भी लॉस होने लगता है ना तो मैं Strategy स्विच करने लगता हूँ। ये मेरे मतलब मेन प्रॉब्लम रहा है मेरे जर्नल के अकॉर्डिंग।
ओके,
एंड बस, बस अभी तो सिर्फ मतलब मैंने एक या दो ही लॉट से कर रहा हूँ पिछले दो तीन महीने से भी, पर एट the end loss में हूँ मंथ एंड।
ठीक है। आपके शीट में आपने बताया कि आपने एक लोन ले रखा है trading करने के लिए।
हाँ।
ओके, ठीक है। सो तुषार, अभी तक मेरे को समझ में आ रहा है कि एक तो आपने इक्विटी में trading शुरू करी, वहाँ पे प्रॉफिटेबल नहीं हुए आप, आपने गिव अप किया, आप फिर फ्यूचर्स में आए, फ्यूचर्स में थोड़ा सा आपने एक महीने ट्रेड किया, वहाँ प्रॉफिटेबल रहे,
यस यस
बट फिर आपने कैपिटल कम किया और कैपिटल कम करने की वजह से ऑप्शंस बाइंग में आप एंट्री कर गए
यस
और फिर आप रेगुलरली अपनी स्ट्रैटेजीज को स्विच करते रहते हो।
यस और अभी लास्ट के मतलब एक वन एंड हाफ मंथ से सिर्फ एक ही Strategy पर काम कर रहा हूँ, तो मतलब नेट प्रॉफिटेबल तो नहीं हूँ, लेकिन लॉस भी बहुत ज्यादा नहीं है अभी, मतलब वन परसेंट के अंदर ही माइनस।
ओके, और आपको बड़े लॉसेस हुए हैं?
नहीं, मेरा मतलब वो प्लस पॉइंट है कि मैंने कभी भी डे में टू परसेंट से ज्यादा लॉस नहीं लिया है।
गुड। और बड़े प्रॉफिट्स?
प्रॉफिट्स भी लिमिटेड ही,
मतलब दो परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट आपने कभी नहीं लिया?
Two and half percent yes maximum.
ठीक है, तो Major problem है आपकी कि आप ऑप्शंस में ट्रेड कर रहे हो।
ओके
लुक, मैं बताता हूँ जनरली क्या होता है, जैसे आपने इक्विटी में स्टार्ट की trading, ठीक,
यस
इक्विटी trading इंट्राडे का सबसे ईजीएस्ट पार्ट है।
यस
अगर आप इक्विटी में ट्रेड कर लेते हो, इक्विटी में प्रॉफिट कर लेते हो, तो आप आराम से आगे और चीज़ों को सीख सकते हो। अगर आप इक्विटी में प्रॉफिटेबल नहीं हो तो आगे बढ़ना, फ्यूचर्स ऑप्शंस में जाना इट्स नॉट रिकमेंडेबल, ठीक है। वो आप वहाँ पे जाओगे तो मोस्ट प्रॉब्ली आप लॉस करोगे, ठीक है। दैट्स द फर्स्ट मिस्टेक कि आपने अगर इक्विटी में नहीं प्रॉफिटेबल हुए और आप फ्यूचर्स ऑप्शन में मूव कर रहे हो तो वो बहुत बड़ी गलती है, आपको लॉस ही होगा, ठीक। चलिए, आप फ्यूचर्स में मूव किए, इक्विटी में होने के बाद भी, प्रॉफिटेबल ना होने के बाद भी आप फ्यूचर्स में मूव किए, फिर आप फ्यूचर्स से मूव करते हो ऑप्शंस बाइंग में क्योंकि आपके पास कैपिटल कम है।
यस बिल्कुल।
That is even bigger mistake than the previous one. क्यों? ऑप्शन बाइंग इसलिए नहीं किया जाता है कि आपके पास कैपिटल कम हो,
यस
ठीक। ऑप्शन बाइंग में आप क्या करते हो, ठीक है, मैं समझ रहा हूँ कि कम कैपिटल में भी आप ऑप्शन बाई कर सकते हो, लेकिन द problem here is कि जितना भी आप कैपिटल रखते हो, जैसे मान लेते हैं आपने एक लॉट बाई किया, दो लॉट बाई किया, दस हज़ार रुपये लगाए,
यस
तो दस हज़ार रुपये जो आपने लगाए हैं वो पूरा का पूरा रिस्क पे होता है। उसमें कोई ये नहीं है कि आपका ऊपर नीचे बच जाएगा। अगर आपको, अगर आप होल्ड कर रहे हो अपनी पोजीशन को, मान लिया ओवरनाइट होल्ड कर रहे हो, तो there might be a possibility कि रात में गैप डाउन हो गया, आपने कॉल बाई कर रखा था और पूरा का पूरा कैपिटल खत्म, ठीक। तो ऑप्शन बायर देखिए क्या करते हैं, जो ऑप्शन बायर होते हैं उनका कैपिटल कम नहीं होता है, उनका एक ट्रेड में इन्वेस्टमेंट कम होता है।
ठीक, जैसे मान लेते हैं आपको अगर लगता है कि आप ट्रेड करने जा रहे हो तो एज अ मतलब प्रोफेशनल ऑप्शन बायर जिसको आता है trading, अगर उसका एक लाख का कैपिटल है तो वो सिर्फ दस हज़ार ही लगाएगा अपना उस पर्टिकुलर ट्रेड में जिसमें वो ऑप्शन बाइंग कर रहा है, वो एक लाख का एक लाख पूरा नहीं लगा देगा।
यस बराबर।
लेकिन अगर आप इक्विटी में ट्रेड कर रहे हो तो आप इक्विटी में एक लाख का एक लाख पूरा लगा सकते हो, because equity में रिस्क मैनेज करना इज ईजी.
इजी।
ठीक है, रिस्क मैनेज करना ईजी है। देखिए अभी अगर हम इक्विटी में रिस्क की बात करें, जस्ट अ मिनट, स्क्रीन दिख रही है आपको ना?
यस दिख रही है सर।
ठीक है, Risk management in equity अगर हम ये देखें तो ये कैसे होता है, दो चीज़ें हैं रिस्क मैनेज करने के लिए जिसका इस्तेमाल करते हैं हम, एक होता है स्टॉप लॉस, ठीक, और दूसरा क्वांटिटी।
यस यस बिल्कुल।
ओके, इक्विटी में आप स्टॉप लॉस भी कंट्रोल कर सकते हो, इक्विटी में आप क्वांटिटी भी कंट्रोल कर सकते हो। क्लियर है?
Yes yes clear.
Options में आप स्टॉप लॉस तो कंट्रोल कर सकते हो बट क्वांटिटी नहीं कंट्रोल कर सकते हो, because वहां पे आपको लॉट में ट्रेड करना होता है।
यस
क्लियर? अब चलिए अगर मान लेते हैं आप इक्विटी में ट्रेड कर रहे हो और आपने सोच लिया कि मेरे को पर ट्रेड सिर्फ थाउजेंड रुपीज़ का लॉस लेना है, ओके, तो अब क्या करना पड़ेगा इसके लिए आपने क्या करना है, जो भी आपका स्टॉप लॉस है, मान लीजिए टेन पॉइंट्स का स्टॉप लॉस है तो थाउजेंड डिवाइड बाई टेन ये आ जाएगा आपका हंड्रेड और ये आपकी हो जाएगी quantity,
बिल्कुल। yes position sizing कर।
position sizing. ठीक, अब इस position sizing के साथ आप कभी भी ट्रेड करो, कैसे भी ट्रेड करो, तो आपको हज़ार रुपये से ज़्यादा लॉस नहीं होगा उस पर्टिकुलर ट्रेड में।
ओ
that means यहाँ पे रिस्क मैनेज करना इज़ वेरी ईजी. बट अगर आप ऑप्शंस में आ जाओ, ऑप्शंस में कैसे रिस्क मैनेज करोगे?
हाँ सर।
एक तो ऑप्शन में प्रॉब्लम ये होती है कि स्टॉप लॉस आपको प्रीमियम पे लगाना होता है, ठीक है, लेकिन एनालिसिस करनी होती है आपके चार्ट पे, ठीक है, स्पॉट के चार्ट पे।
यस चार्ट।
दूसरी बात यह है कि क्वांटिटी में भी आप पूरा फ्रीडम नहीं होती, आपको लॉट वाइज सेलेक्ट करना होता है।
और
तो दोनों जगह आपको रिस्क मैनेज करने में डिफिकल्टी आएगी और उस तरीके से आपको लगेगा बार बार कि आप ट्रेड नहीं कर पा रहे हो, ठीक, वो आपको प्रॉब्लम देगा। ओके, नाउ अगर आपका लेस कैपिटल है तो मैं कहूँगा कि आप फिर से दोबारा इक्विटी पे जाओ, ठीक है, इक्विटी पे दोबारा जाओ, इक्विटी पे ट्रेड करना स्टार्ट करो। अगर आप खुश हो, जैसे आपने बताया कि आप एक परसेंट दो परसेंट रिटर्न जनरेट करके आप खुश हो, ठीक, तो उतना रिटर्न आप इक्विटी में भी जनरेट कर सकते हो।
यस
मान लिया आपका अगर जो भी दस हज़ार का कैपिटल अभी आप देख रहे हो, आपको trading आती है, इतना मैं समझ रहा हूँ, आपका Major problem है रिस्क मैनेज करना, ठीक है, trading आपको आ रही है, तो आपके पास एक लाख रुपए का कैपिटल है, आप दस हज़ार से तो नहीं, मैं कहूँगा फिफ्टी परसेंट डालो, ठीक है, फिफ्टी परसेंट हम डाल सकते हैं उसमें, और उस पर्टिकुलर फिफ्टी परसेंट से आप इक्विटी में ट्रेड करोगे with strict stop loss and strict quantity selection, ठीक।
yes
दूसरी बात, इक्विटी में ट्रेड करते करते आप ओवर trading ना करो, इसलिए आपको रूल बनाना पड़ेगा कि one trade a day.
यस नहीं मैंने मैंने अभी तक मैक्सिमम दो ट्रेड से ज्यादा लिए नहीं।
ग्रेट, ठीक है, तो ये भी रूल सही है कि आप मैक्सिमम दो ट्रेड लोगे एक दिन में, उससे ज़्यादा नहीं, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो।
ओके, तो ये दो रूल आप अगर ट्रेड, ये दो रूल अगर आप फॉलो कर लेते हो इक्विटी में तो आप प्रॉफिटेबल हो सकते हो। अब प्रॉफिटेबल होने का मतलब क्या है कि ऐसा नहीं कि आप एक दिन प्रॉफिटेबल हो गए, एक दिन आपने प्रॉफिट बना लिया तो आप प्रॉफिटेबल हो, दूसरे दिन आपने लॉस कर दिया तो आप ट्रेडर नहीं हो, लॉस में आ गए, वो नहीं होता है, ठीक है। एज अ ट्रेडर आप कितने भी बड़े ट्रेडर हो, आप कितने भी बड़े प्रॉफिटेबल ट्रेडर हो, आपको प्रॉफिट एंड लॉस दोनों ही लेना पड़ेगा मार्केट में। क्लियर? तो आपने क्या करना है, एक महीने लगातार ट्रेड करना है और एक महीने के एंड में ये देखना है कि आपने प्रॉफिट अर्न किया कि नहीं किया,
ओके।
ठीक है। एक महीने के एंड में अगर आप देखोगे कि प्रॉफिट मिला कि नहीं मिला तो आपको समझ में आएगा कि आप प्रॉफिटेबल हो कि नहीं हो। अगर आप प्रॉफिटेबल हो तो keep continuing that for next one year. आपका कैपिटल में भी अगर आप एक एक परसेंट भी जनरेट करोगे ठीक ठाक, और मंथली अगर आप मान लेते हैं दस परसेंट का रिटर्न भी जनरेट करते हो आप मंथली, ठीक है, that is also very good return. और दस परसेंट जनरेट करना इस लॉजिक से is not difficult on your capital. Capital अगर बड़ा है तो मैं समझ सकता हूँ कि प्रॉब्लम आ सकती है, बट अगर जो कैपिटल आपका अभी फिलहाल है उसमें दस, ठीक है, तो दस परसेंट रिटर्न जनरेट करना एक महीने में इज़ not difficult.
कम ही अभी लर्निंग फेज।
Okay, तो आप ये चीज़ें कर सकते हो। ऑप्शंस मत करो अभी, फ्यूचर्स मत करो अभी। और Strategy जैसे आपने स्विच करने वाली बात बताई, देखिए Strategy स्विच नहीं करते हैं, स्ट्रैटेजीज को मॉडिफाई करते हैं।
यस, नहीं मतलब मैंने फ्यूचर से ऑप्शन इसलिए स्विच किया था क्योंकि फ्यूचर्स में अगर हम स्टॉप लॉस अगर मैं मतलब इंडेक्स में ना बैंक निफ्टी में अस्सी पॉइंट तक लेता था और वो वन ही लॉट से कर रहा था, तो ऑप्शन में भी अगर मैं एटी पॉइंट्स का स्टॉप लॉस ले रहा हूँ तो मतलब लॉस कम हो रहा था ना अगर हम रुपीस की बात करें तो, इसीलिए मैंने वहाँ पर ट्राई किया था ऐसा।
लेकिन ऑप्शंस में आपका स्टॉप लॉस ज़्यादा हिट भी तो होगा।
यस, वो भी।
अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करो तो फ्यूचर्स की मूवमेंट आपके स्पॉट के मूवमेंट के साथ साथ होती है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, ठीक नहीं होता।
यस बिल्कुल।
लेकिन अगर आप निफ्टी के ऑप्शंस में ट्रेड कर रहे हो तो दोनों के मूवमेंट में काफ़ी डिफरेंस होता है।
और मतलब मैं ना प्रॉफिट लॉस को मतलब साइड में रखते हुए सिर्फ विन रेट पर ज़्यादा फोकस कर रहा था, मतलब मेरा परसेंटेज विन रेट कितना आ रहा है इस पर मैं ज़्यादा फोकस कर रहा था, तो ये भी ठीक रहेगा या फिर पहले हमें थोड़ा थोड़ा कैपिटल भी बढ़ाना चाहिए?
देखिए फोकस आप सिर्फ एक चीज़ पे करते हो, वो है लॉस,
यस।
ठीक है। एक सवाल का जवाब दो, इतने दिन से आप ट्रेड कर रहे हो, आप मार्केट में एक ऐसी क्या चीज़ है जिसको आप फुल्ली कंट्रोल कर सकते हो? कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपके फुल कंट्रोल में है?
रिस्क ही कर सकते हैं।
लॉस, ठीक है। आप लॉस को फुली कंट्रोल कर सकते हो, उसमें अगर आप चाहो तो बिल्कुल स्ट्रिक्टली आप उसको एक लेवल तक लाके रोक सकते हो, उसमें कोई किसी का हाथ नहीं है। तो जिस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो उसको छोड़ने का कोई मतलब नहीं बनता है। एक वही वेरिएबल है जो आपके फेवर में जा सकता है, और वो कैसे जाएगा, जब आप उसको एक लिमिटेड रखोगे,
यस।
ठीक है, परसेंटेज रिटर्न क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है वो देखो, आ, आपके डेली ट्रेड जो होते हैं वो आपको बड़ा प्रॉफिट नहीं दिलाते हैं। आपके जो डेली ट्रेड हैं वो आपको बहुत मेजर प्रॉफिटेबल नहीं बनाएंगे, ना ही आपके डेली लॉसेस आपको मेजर लॉस में ले जाएंगे। ठीक है, वो महीने में एक दिन ही होता है जो आपका पूरा महीना सुधार देता है या पूरा महीना बिगाड़ देता है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट ये सही है।
हंड्रेड परसेंट।
तो अगर आप रिस्क को मैनेज करते हो, अपना लॉस एक लिमिटेड लेवल पे ला के रख देते हो, तो पूरा महीना बिगाड़ने वाली बात चली गई।
यस बिल्कुल।
अब जो बचा पूरा महीना बनाने वाली बात, तो वो एक प्रॉफिट को ढूंढते रहो कि महीने में कब मिलता है। जैसे वो प्रॉफिट मिलता है आपका पूरा महीना सुधर जाएगा।
क्लियर।
ठीक है, तो this is what you can do. आपकी trading ठीक है, सही चल रही है, और मुझे लगता है कि अगर आप एक महीने ये चीज़ प्रैक्टिस करते हो इक्विटी में तो आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और नया आपकी प्रॉफिटेबिलिटी आ जाएगी। ठीक है, अभी किस Strategy पर ट्रेड करते हो आप?
मतलब अभी तो मतलब इतना टाइम होने के बाद भी कहीं ना कहीं अभी लगता है मतलब कॉन्फिडेंस लैक कर रहे हैं, ऐसा ही लगता है बाद में।
देखिए, कॉन्फिडेंस तो लैक करेगा, आज आज भी करेगा, मेरे ख्याल से कुछ दिन बाद भी करेगा। ठीक है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, वो तो नॉर्मल चीज़ है। देखो मार्केट बहुत बड़ी चीज़ है, इतना मतलब छोटा मोटा गेम नहीं है, बहुत बड़ा गेम है। तो अगर आप इसमें कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाओगे तो भी अच्छी बात नहीं है।
वो अच्छा नहीं है।
ठीक है, तो थोड़ा बहुत डर रहना चाहिए मार्केट में, डर भी ज़रूरी है, लेकिन इतना नहीं कि आपको ट्रेड ना लेने दे।
यस बिल्कुल।
ठीक, तो बड़ा मतलब आप समझ लो कि आ, आ, अगर आप सही इंग्रेडिएंट मिक्स करोगे तभी ट्रेडर बन पाओगे। अगर आपने कोई भी चीज़ थोड़ी सी ज़्यादा कर दी, थोड़ी सी कम कर दी, तो प्रॉब्लम वहाँ पे आ जाती है। ठीक है, आप कैसी Strategy फॉलो करते हो, क्या इंडिकेटर या price action क्या करते हो?
मैं सिर्फ price action and volume.
Price action and volume, okay okay. और स्टॉक कैसे सेलेक्ट करते हो आप? मे बी जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको फ़ायदा मिल जाएगा देखने से।
मतलब मैं तो निफ्टी फिफ्टी के सिर्फ टॉप टेन वॉल्यूम्स के हिसाब से वही अ, कर रहा था आज तक।
अच्छा अच्छा, ठीक है। तो अगर निफ्टी फिफ्टी में टॉप टेन stocks में जो भी एंट्री एग्जिट मिलता है सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेसिस पे, आप उसमें ट्रेड करते हो।
यस।
ठीक है,
मतलब पहले वन डे बिफोर मैं एनालाइज करके रखता हूँ, जो भी मेरे लेवल्स के अकॉर्डिंग अच्छे लगते हैं उनमें से चार पांच मैं फाइनलाइज करता हूँ नेक्स्ट डे के लिए।
ठीक है, ग्रेट। ये पॉइंट बहुत सही कहा आपने। एक दिन पहले अगर आप एनालिसिस करते हो तो आपको काफ़ी कुछ क्लियर दिखता है मार्केट में। ड्यूरिंग मार्केट अगर आप एनालिसिस करने जाते हो तो प्रॉब्लम वहाँ ये होती है कि मे बी शायद आपको वो चीज़ें ना दिखें जो दिखनी चाहिए, ठीक, क्योंकि मार्केट मूव कर रहा है, फ्लक्चुएट कर रहा है। लेकिन आप एक दिन पहले एनालिसिस कर लोगे तो बहुत क्लियर पिक्चर दिखती है मार्केट की कि आप कैसे उसमें ट्रेड कर सकते हो या फिर और क्या होना चाहिए। ठीक, तो जो भी आपका प्लानिंग है वो एक दिन पहले करो, काफ़ी हेल्प होगी आपकी। ठीक है, चलिए, okay okay Tushar, it's nice talking to you. अगर आपको कुछ और पूछना है तो आप पूछ सकते हो।
ओके नो सर, बस यही था।
ओके, तो कुछ हेल्प हुई आपकी सेशन ज्वाइन करके आज का?
मतलब मतलब जो पाथ मुझे चाहिए था ना वो कहीं ना कहीं लैक हो रहा था।
जी
तो अभी मतलब आपके जैसे एक कंसिस्टेंट और अच्छे सिखाने वाले ट्रेडर से अगर बात होती है ना तो कॉन्फिडेंस भी मिलता है और हमारी जो राय है वो भी मतलब राइट पाथ पे हम मिल जाता है।
ग्रेट ग्रेट तुषार, अ, अच्छा लगा बात करके आपसे। फॉलो करो ये सब चीज़ें, और हम एक बार और अगर आपको प्रॉफिटेबिलिटी हो जाती है या फिर जो भी होता है एक महीने बाद आप जरूर मेरे को मैसेज करके बताना, मेल करके बता सकते हो, मैसेज करके बता सकते हो, एंड, uh, मे बी हम कुछ और बात करेंगे, ठीक है?
यस यस जरूर sir. Okay okay
ओके, चलिए, bye bye, good night, thank you, bye bye.
thank you sir.
अब तुषार की एक गलती और भी थी जो मैं उनके सामने नहीं बोलना चाहता था, लेकिन है एक्चुअली वो गलती। अगर आप एक ट्रेडर हो तो आपको कभी भी लोन लेके trading स्टार्ट नहीं करनी चाहिए। ओके, मान लेते हैं आप कोई भी कितना भी आपको प्रॉब्लम आ रही हो, लेकिन आपको अपने सेविंग पे ही trading स्टार्ट करनी चाहिए। ओके, लोन लेने का मतलब क्या होता है कि आप उस पर एक तो इंटरेस्ट दे ही रहे हो। ओके, इंटरेस्ट देने के बाद भी आपको ई एम आई पे करना पड़ सकता है मे बी, या फिर उसका एक प्रेशर होता है कि लोन अगर डूब गया तो कहाँ से लाएंगे। इमेजिन करो कि आपने बाइक खरीदी लोन पे या फिर कुछ भी फ़ोन खरीदा लोन पे, फ़ोन डूब गया, फ़ोन ख़राब हो गया लोन लेने के बाद भी, और कोई इसका कुछ भी इंश्योरेंस नहीं है, तो होगा क्या इसमें कि आपको लोन पे करना पड़ेगा बट फ़ोन नहीं है आपके पास, तो इट विल लाइक कि इट्स लाइक कि मतलब बिल्कुल ही लॉस हो गया। तो जब भी आप ट्रेड करने जाओ स्मॉल कैपिटल से भी स्टार्ट कर सकते हो। जब आपके पास पैसे नहीं हो तो आप उस टाइम पर trading सीखने की कोशिश करो, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार से, और जब आपको आ जाए और कैपिटल धीरे धीरे जुटा लो तो फिर उस कैपिटल को इन्वेस्ट करो और पैसे अर्न करो। trading में कभी भी लोन लेके नहीं ट्रेड करना चाहिए। So that's it for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आ रही हो, आप एंजॉय कर रहे हो। ये सीरीज अगर आपको पसंद आ रही हो और आप इसके पार्ट बनना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म है, you can fill that form और वी विल कॉल यू, हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगी, आपसे डेट फिक्स करेगी एंड हम पूरा मीटिंग करेंगे।